जो आज हम पढ़ेंगे व्यंजन के पहले अक्षर की कहानी कुर। तो चलिए प्रारंब करते हैं क की कहानी। कमला कोट वो कंगन पहने बैठी थी। उसके हाथ में कमल का फूल था। उसके पास उसके मित्र कबूतर कचुवा और कववा बैठे थे। कमला ने कचुवे को कप में चाय पकेला खाने को दिया। उसने कबूतर को ककड़ी दी। वह कागच पर कलम से लिखने ही बैठी थी कि तभी एक कववा उसकी किताब ले गया। और किताब में रखी कंगी नीचे केर गई। कमला ने पीछे मुड कर देखा तो उसे अपनी कार आती दिखाई दी। सो ये थी बच्चो कगी कहानी। ओके इस एवेंजन में प्रारंब होने वाले शब्द दिये गया हैं। शब्दों के साथ ही चित्र भी दिये गया हैं। चित्र देखकर बच्चो अब आपको अनुमान लगाना है जैसे कमला, कोट, कंगन, कमल, कबूतर, कच्छुआ, कववा, कप, केला, ककडी, कागज, कलम, किताब, कंगी, कार है ना। ये सारे शब्द कर से शुरू हो रहे हैं। इसलिए बच्चो हमको इस कहानी से बहुत सारे शब्द मिलें, जो कर से शुरू होते हैं। ओके बच्चो तो अब हम लिखेंगे कर करूँआ।